नमस्कार, मैं संदीप नोखवाल आप सभी का HBN 24 news में स्वागत करता हूं। एक बार फिर से खिलाड़ियों की मंशा पर प्रदेश की जनता शक करने लगी है, क्योंकि दलितों की चार एकड़ जमीन अपने नाम आवंटित करवाने को लेकर ग्रामीणों ने हंगामा कर दिया। झज्जर के गांव की ये घटना है, जहां पर अकेडमी बनाने के लिए बजरंग पूनिया को बीजेपी सरकार के द्वारा जमीन दी गई थी और इसको लेकर अब विरोध किया जा रहा है कि यह जमीन गलत तरीके से हथियाई गई है। आपको बता दें कि पहलवानों के खिलाफ सड़कों पर ग्रामीण उतर चुके हैं। उन्होंने कहा है कि नामचीन पहलवान बजरंग पूनिया ने साल 2020 में जापान की राजधानी टोक्यो में ओलंपिक गेम्स में कांस्य पदक अपने नाम किया, जिस पिछले कुछ दिनों से पहलवान बजरंग पूनिया जंतर मंतर पर धरना दे रहे हैं। अब स्थानीय लोग हरियाणा के झज्जर जिले के पहलवान बजरंग पूनिया के खिलाफ सड़कों पर उतर आए हैं। लोगों का कहना है कि पूनिया को यहाँ के बाप डोदा गांव में चार एकड़ भूमि आवंटित की गई है। बाप डोदा गांव में चार एकड़ भूमि आवंटित की गई है। बजरंग पूनिया की तरफ से सरकार से ये चार एकड़ भूमि रेसलर अकेडमी बनाने के नाम पर ली गई है। अब ऐसा क्या हुआ जिसे स्थानीय लोगों की तरफ से इसका विरोध किया जा रहा है? आपको बता दें कि स्थानीय लोग इसका विरोध कर रहे हैं। स्थानीय लोगों ने कहा कि हमारे गांव के अंदर भी पदक विजेता है, हमारे गांव के अंदर भी अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी है, बजरंग पूनिया से पहले उनको जमीन दी जाए ताकि वो अपनी अकेडमी बना सके। बजरंग पूनिया कोई दूध के धुले नहीं है जो उन्हें सरकार ने जमीन दे दी है। और उनका ये कहना है कि इसमें पंचायत ने भी उनका साथ दिया है, यानी सरपंच या पंचायत ने भी उनका साथ दिया जो पहले सरपंच थे। और अब पंचायत भी कोशिश कर रही है कि उनके गांव के ही पहलवानों को ये ज़मीन मिले या गांव के खिलाड़ियों को ये ज़मीन दी जाए। उन्होंने कहा कि ये गलत तरीके से ज़मीन दी गई है। यानी साफ साफ मकसद, अगर आपके गांव में ही कोई अकेडमी बनाने वाला शख्स है या कोई भी आपके गांव में कोई भी अच्छा खेलने वाला खिलाड़ी है तो उसको बाहर के खिलाड़ी से पहले उसको ज़मीन दी जानी चाहिए। ग्रामीण भी अपनी मांगों पर अड़े हुए हैं। ऐसे में जंतर मंतर के बीच चल रहे आंदोलन के बीच ये एक अलग का पॉइंट पैदा हो चुका है, ये एक अलग संशय करने वाला पॉइंट पैदा होता जा रहा है। यहाँ पर बजरंग पूनिया की नीयत पर सवाल खड़े हो रहे हैं। इसको लेकर प्रदेश की जनता क्या सोचती है, या जंतर मंतर में बैठे हुए खिलाड़ियों पे ये जो है घटना है, ये ताज़ा Breaking News है, क्या प्रभाव डालेगी? आप लिख सकते हैं। जुड़े रहिएगा HBN 24 news के साथ। जय हिंद।